Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Seller. और आज का वीडियो है, इसमें मैं बात करूंगा एडवांस ट्रेडिंग की। अब देखिए, एडवांस ट्रेडिंग की जब मैं बात करता हूं तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कोई अलग स्ट्रेटजीज़ की बात कर रहा हूं, कोई different out of the world strategies की मैं बात कर रहा हूं। बेसिकली जो स्ट्रेटजीज़ हम ट्रेड करते हैं उन्हीं की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन एडवांस ट्रेडिंग का मतलब ये हो गया कि उन्हीं स्ट्रेटजीज़ को ट्रेड करने का थोड़ा सा तरीका बदल जाता है, उनको देखने का हमारा नज़रिया बदल जाता है। कैसे, ये मैं आपको आज के इस वीडियो में समझाऊंगा। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाला हूँ वो एक बार मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ। मैं आपके साथ चार स्ट्रेटजी शेयर करूँगा। शुरू के जो दो स्ट्रेटजीज़ हैं वो मैं आपको ये बताऊँगा कि अगर आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हो, आपके अंदर काफ़ी टाइम हो गया आपको ट्रेड करते हुए, एक अच्छी समझ आपके अंदर आ गई है ऑप्शंस की, तो आपको ये दो स्ट्रेटजीज ट्रेड करनी चाहिए। लेकिन अगर आप एक नए ट्रेडर हो, आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, आप एक बिगनर लेवल पे हो, तो फिर आपको किस तरह से ट्रेड करना है, फिर मैं आपके साथ दो स्ट्रेटजीज और शेयर करूंगा। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर लेकर चलता हूं और वहां पर ये प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं। लेकिन स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक option sailor के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूं। अब बात कर लेते हैं, अगर आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हो, आपके अंदर एक अच्छी समझ है, एक अच्छी नॉलेज है ऑप्शंस की, तो आपको कौन सी स्ट्रेटजीज ट्रेड करनी चाहिए। तो देखिए, जितने भी जो एक्सपीरियंस ट्रेडर होते हैं उनकी जो बेस्ट trading strategies होती हैं वो दो होती हैं, एक स्ट्रैडल एक स्ट्रैंगल, जिनका नाम आपने सुना होगा, जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्ट्रेटजीज हैं। जी हाँ, स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल हैं, इनसे बेटर स्ट्रेटजी कोई नहीं है। अगर आपके अंदर ऑप्शंस की अच्छी समझ है तो आपको काफ़ी टाइम हो गया ऑप्शंस को ट्रेड करते हुए। तो ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये दो वो स्ट्रेटजीज हैं जहाँ पे प्रॉफिट है वो सबसे फास्ट रेट से आता है। इनसे तेज प्रॉफिट और किसी भी स्ट्रेटजी में नहीं आता है। हाँ, अगर आप नेकेड ऑप्शन बाइंग करते हो तो बात अलग है, क्योंकि वो कोई स्ट्रेटजी नहीं है, फिर आप मार्केट को प्रिडिक्ट कर रहे हो, आप एक तरह से एक सट्टा खेल रहे हो कि आपका व्यू सही हो गया तो आपका प्रॉफिट है वो तगड़ा आएगा, वरना आपने जो लॉटरी टिकट बाय किया है वो जीरो होने दे रहे हो आप। तो अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो बात अलग है, लेकिन अगर आप स्ट्रेटजीज के थ्रू ट्रेड करते हो तो स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल वो स्ट्रेटजीज हैं जहां पे आपका प्रॉफिट है वो सबसे फास्ट रेट से आता है। तो अगर आप एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो आपको स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल को ट्रेड करना चाहिए, लेकिन हाँ, यहाँ पे आपकी कैपिटल है वो भी अच्छी खासी होनी चाहिए। अब स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल है, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, उनका सेटअप किस तरह का होता है आप जानते होंगे, बट स्टिल मैं आपको एक बार के लिए बता देता हूँ। मान लीजिए आप एक स्ट्रैडल को ट्रेड करना चाहते हो तो स्ट्रैडल में क्या होता है, सेम स्ट्राइक प्राइस का कॉल और पुट दोनों हम सेल करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देखिए, यहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा है 19,700 पे। यहाँ पे अगर आप एक स्ट्रैडल को ट्रेड करते हो, एक एट the money के स्ट्रैडल को ट्रेड करते हो, तो किस तरह से आपको करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। 19,700 का एक कॉल ऑप्शन आप सेल कर दीजिए और 19,700 का ही एक पुट ऑप्शन आप सेल कर दीजिए। तो ये हो गया 19,700 का एक स्ट्रैडल, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए, मैंने एक स्ट्रैडल को यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है। तो ये एक एट the money का स्ट्रैडल है। लेकिन स्ट्रैडल में एक चीज़ का कन्फ्यूजन रहता है ट्रेडर्स के बीच में कि जो एट the money जहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा है वहीं पे एक स्ट्रैडल को हम ट्रेड कर सकते हैं। ऐसा नहीं होता है। स्ट्रैडल को आप बायसनेस दे सकते हो। स्ट्रैडल का मतलब ये नहीं होता है मार्केट जहाँ पे ट्रेड कर रहा है वहीं का कॉल और पुट सेल करना है।
straddle का मतलब ये होता है कि सेम स्ट्राइक का कॉल और पुट दोनों सेल करने हैं। अब वो सेम स्ट्राइक है, वो इन the money भी हो सकता है, वो आउट the money भी हो सकता है, वो एट the money भी हो सकता है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि वो एट the money ही होना चाहिए। नॉर्मली जब भी हम straddle की बात करते हैं हम एट the money के straddle को सेल करते हैं, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये in the money out the money कहीं का भी हो सकता है। लेकिन हाँ, straddle को जो डिफाइन करता है वो उसकी ये प्रॉपर्टी है कि कॉल और पुट जो हम सेल कर रहे हैं वो दोनों सेम स्ट्राइक प्राइस के होंगे। तो ये होती है straddle जो मैंने आपको दिखाई। वहीं पे अगर मैं स्ट्रैंगल की बात करूं तो स्ट्रैंगल को भी आप जानते होंगे, एक आउट the money का पुट ऑप्शन और एक आउट the money का कॉल ऑप्शन अगर मैं सेल कर देता हूँ तो उसको बोलते हैं एक शॉर्ट straddle. वो भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। देखिए, मैं आपको पता होगा तो टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए फटाफट ये मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद जो जैसे बिगनर्स ट्रेडर हैं उनके लिए जो मैं स्ट्रेटजीज बता रहा हूँ वो थोड़ी सी समझने वाली चीज़ है, तो उस पर मैं जल्दी से जाना चाहता हूँ। तो देखिए 19,700 पे मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से आप नीचे जाके और लेट से 19,600 का एक पुट ऑप्शन सेल करते हो और यहाँ से 100 पॉइंट ऊपर आके, ये वीकली की स्ट्रेटजी है क्योंकि आज एक्सपायरी है इस वजह से प्रीमियम इतने कम है। तो ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ये कोई ट्रेड रिकमेंडेशन नहीं है कि आज आपको ये ट्रेड करना है या कल आप मार्केट में जाके इसको ट्रेड करना स्टार्ट कर दो। तो ये एक स्ट्रैंगल होगी। यहाँ पे मैंने क्या किया है, आउट the money का एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया है और आउट the money का एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। तो मोटा मोटी मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि अगर आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो ये दो स्ट्रेटजीज हैं जो आपके लिए बेस्ट है। अगर आपकी कैपिटल भी अच्छी है और आपकी समझ भी अच्छी है तो आपको ये दोनों स्ट्रेटजीज ट्रेड करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपकी जो प्रॉफिट आने की रेट है वो बहुत अच्छी होती है, तो इस वजह से ये स्ट्रेटजी है ये आपको ट्रेड करनी चाहिए दोनों। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये है, क्यों मैं बोल रहा हूँ कि ये आपको तब ट्रेड करनी चाहिए जब आपके पास अच्छी खासी समझ हो। अगर आप एक बिगनर हो तो आपके लिए एक बिग नो है, ये स्ट्रेटजीज आपको ट्रेड नहीं करनी चाहिए। तो क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? तो देखिए इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो तो फास्ट रेट से आता है, लेकिन उसकी जो कॉस्ट है वो ये है कि यहाँ पे अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जाना स्टार्ट कर देता है तो आपका लॉस है वो खुला है, लॉस आपको कितना भी हो सकता है, तो वहाँ पे आपको एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी। और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ अगर आपकी समझ अच्छी है तो आप उस पोजीशन को मैनेज कर लोगे, लेकिन अगर आपको एडजस्टमेंट नहीं आते हैं तो यहाँ पे आप फंस जाओगे। तो इस वजह से ये दो स्ट्रेटजी जो मैंने आपको बताई हैं ये बिगनर्स के लिए नहीं है। जब आपकी समझ अच्छी खासी हो जाए तब आप इन दो स्ट्रेटजीज के ऊपर जाइए। चलिए तो अब बात कर लेते हैं कि अगर आप एक बिगनर हो तो फिर आपको कौन सी स्ट्रेटजीज को ट्रेड करना चाहिए। तो देखिए ये दो स्ट्रेटजीज मैंने आपको बताई हैं, इन्हीं स्ट्रेटजीज में से और वो दो स्ट्रेटजीज निकलती हैं जो आपको ट्रेड करनी चाहिए अगर आप एक बिगिनर हो तो। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको दो स्ट्रेटजीज बताई हैं, straddle और स्ट्रैंगल। अब ये जो straddle स्ट्रेटजी है इसमें क्या हो रहा है, यहाँ हम एक कॉल ऑप्शन को सेल कर रहे हैं, एक पुट ऑप्शन को सेल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आपका रिस्क है वो ओपन है। अब ये जो ओपन रिस्क है ये एक बिगिनर ट्रेडर के लिए सही नहीं है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आप एक बिगिनर हो तो आप ट्रेड कीजिए straddle को, लेकिन दोनों तरफ हेजेज आप बाई कर लीजिए। जब आप हेजेज बाई करते हो तो ये जो आपका straddle है ये कन्वर्ट हो जाएगा एक आयरन फ्लाई में, वो एक आयरन फ्लाई में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आपका जो अनडिफाइंड रिस्क है वो कम हो जाता है। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ।
इसको मैं हटा देता हूँ। आज एक्चुअली एक्सपायरी है तो मैं अगली सीरीज़ का लगा देता हूँ। तो देखिए मार्केट ट्रेड कर रहा है 19,700 पे। तो एक स्ट्रैडल में क्या होता है, 19,700 का एक कॉल ऑप्शन है, ये मैंने सेल कर दिया, और 19,700 का ही एक पुट ऑप्शन है, ये मैंने सेल कर दिया। ये देखिए ये एक स्ट्रैडल है। अब यहाँ पे आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड है ऊपर और नीचे दोनों तरफ। तो अगर आप एक बिगिनर ट्रेडर हो तो आप यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगह आप हेजेस बाई कर लीजिए। कैसे, चलिए 19,700 का कॉल और पुट दोनों मैंने सेल किए हैं, तो इससे मान लीजिए 500 पॉइंट मैं नीचे जाता हूँ, 19,200 का एक पुट ऑप्शन है, ये बाई कर लेता हूँ। ये मेरा हेज नीचे की तरफ का हो गया। और उसी तरह से 19,700 से 500 पॉइंट ऊपर जाके और 20,200 का एक कॉल ऑप्शन मैं बाई कर लेता हूँ। ये हैज मेरा ऊपर की तरफ का हो गया। तो ये मैंने ऊपर और नीचे हैजेस बाई कर ली हैं। क्यों? क्योंकि जो मेरा स्ट्रैडल था उसमें ऊपर और नीचे जो रिस्क था वो अनडिफाइंड था, इस वजह से मैंने ऊपर और नीचे हैजेस बाई कर लिए हैं। अब आप देखिए, अब आपका रिस्क का वो अनडिफाइंड नहीं है। यहाँ पे आपका जो मैक्सिमम लॉस है वो 7400 रुपीज़ का है, कि ज़्यादा से ज़्यादा लॉस आपको 7400 रुपीज़ का हो सकता है। अब आपका मान लीजिए दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि मुझे इतना रिस्क भी नहीं लेना है, मेरे लिए 7,500 का लॉस भी बड़ा लॉस है। तो यहाँ पे आपके ऊपर है, आप जितना रिस्क लेना चाहो उतनी ही आप विड्थ रखिए। यहाँ पे देखिए 19,700 से नीचे जो मैंने हैज बाई किया वो 500 पॉइंट पे किया है। अगर आपका रिस्क एपेटाइट कम है तो आप इसको कम कर दीजिए, आप ये जो डिस्टेंस है ये 400 पॉइंट का ही रखिए या आप 300 पॉइंट का ही रखिए। तो जितना आप कम करोगे उतना आपका रिस्क का वो कम होता जाएगा ऊपर और नीचे दोनों तरफ। जैसे नीचे की तरफ मान लीजिए आपका लॉस है 7,500 रुपये का आप मान के चलिए, इसको आपको कम करना है तो कैसे करोगे, 17,200 का जो पुट ऑप्शन आपने बाई किया है इसको मान लीजिए मैं कम कर देता हूँ, सॉरी 19,200 का, इसको मान लीजिए मैं 19,400 कर देता हूँ। तो आप नीचे की तरफ देखिए आपका जो रिस्क है वो कम हो जाएगा। यहाँ पे आपका रिस्क है वो इवन पूरा हट गया है। और ऊपर की तरफ अगर मैं देखूँ, इसको भी अगर मैं कम कर देता हूँ, 200 पॉइंट मैं इसको नीचे ले आता हूँ, तो 20,000 का अगर मैं बाई करता हूँ नीचे की तरफ, तो आप देखिए आपका जो रिस्क पहले कितना था 7,500 का था, वो यहाँ पे अब 2,800 रुपीज़ का हो गया है। तो ये जो आयरन फ्लाई है इसकी ब्यूटी यही है कि अगर आप एक स्ट्रैडल को ट्रेड करते हो तो वहाँ पे आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड है, लेकिन यहाँ पे आप अपने रिस्क को कम कर सकते हो और अपने रिस्क एपेटाइट के अकॉर्डिंग आप उसको कम या ज़्यादा कर सकते हो। जैसे 7,500 में अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो आप उसको और भी कम कर सकते हो, या अगर आपका यह है कि मुझे प्रॉफिटेबल रेंज थोड़ी वाइड चाहिए, मैं रिस्क लेने के लिए रेडी हूँ, तो आप इसको और बढ़ा भी सकते हो।
तो इवन मैंने जो कोर्स डाल रखा है वो आयरन फ्लाई के ऊपर ही है, वहाँ पे सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं, वहाँ पे मल्टीपल एडजस्टमेंट मैंने वहाँ पे डिस्कस किए हैं। तो मैंने आपको बताया ना डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ऐप का, वहाँ पे अगर आप जाओगे तो वहाँ पे ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो बिगिनर अगर आप हो तो आप एक स्ट्रैडल को ट्रेड मत कीजिए, आप स्ट्रैडल में एक मॉडिफिकेशन कर दीजिए, ऊपर और नीचे दोनों तरफ आप हेजेस बाई कर लीजिए और वो कन्वर्ट हो जाएगी एक आयरन फ्लाई में, जिसका सेटअप इस तरह का होता है। और यहाँ पे आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से अपने रिस्क को कम या ज़्यादा किस तरह से कर सकते हो वो मैंने आपको बताया। चलिए तो अब बात कर लेते हैं दूसरी स्ट्रेटजी की। तो देखिए मैंने एडवांस ट्रेडर के लिए दो स्ट्रेटजी बताई, एक स्ट्रैडल और एक स्ट्रैंगल। तो स्ट्रैडल की हमने बात कर ली है कि स्ट्रैडल के जब मैं हेजेस बाई कर लूंगा तो ये एक आयरन फ्लाई बन जाएगा। उसी तरह से दूसरी जो स्ट्रेटजी मैंने आपको बताई थी वो स्ट्रैंगल थी, लेकिन स्ट्रैंगल आपको ट्रेड नहीं करनी है अगर आप एक बिगिनर ट्रेडर हो तो। तो स्ट्रैंगल के अंदर भी आपको एक मॉडिफिकेशन करना है और उसके बाद आप इसको ट्रेड कर सकते हो, लेकिन वो कंपेरेटिवली थोड़ी सी रिस्की स्ट्रेटजी है, लेकिन उसको कंपनसेट करता है, उसकी जो प्रॉफिटेबल रेंज है उसको आप अपने हिसाब से जितने चाहो उतने वाइड कर सकते हो। इस वजह से वो स्ट्रेटजी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ ये स्ट्रेटजी क्या है। यहाँ पे आप देखिए 19,700 पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। तो एक स्ट्रैंगल को अगर आप सेल करते हो तो उसमें क्या होगा, आप नीचे की तरफ जा रहे हो, मान लीजिए 19,200 है, यहाँ का आपने एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया है और उसी तरह से 20,200 का आपने एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। ये देखिए ये आपके स्ट्रैंगल का सेटअप है, आपने कॉल और पुट दोनों सेल कर दिए हैं। अब जो स्ट्रेटजी मैं आपको बता रहा हूँ वो ये है, जो प्लेन स्ट्रैडल है उसको आप ट्रेड मत कीजिए, आप एक डबल ratio spread को ट्रेड कीजिए। उससे क्या होता है, यहाँ पे ये जो एक एक ऑप्शन मैंने सेल किए हैं इसकी जगह मैं दो ऑप्शन सेल करूंगा और अंदर की तरफ एक एक ऑप्शन मैं बाई कर लूंगा। तो ये कॉम्बिनेशन हो जाता है एक कॉल ratio spread और एक पुट ratio spread का। ये अब मैं आपको क्यों रेकमेंड कर रहा हूँ, हालांकि एक जो डबल ratio spread है उसमें भी आपका जो रिस्क है वो अनडिफाइंड होता है, लेकिन फिर भी मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ कि एक स्ट्रैंगल से बेटर है कि आप एक डबल ratio spread को ट्रेड कीजिए। उसके पीछे का लॉजिक ये है कि अंदर की तरफ हमने एक एक ऑप्शन को बाय किया है, तो इससे क्या होगा, आपके जो ब्रेक इवन्स है वो काफ़ी दूर चले जाते हैं, आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो काफ़ी वाइड होती है और यहाँ पे आपके प्रॉफिट आने की जो रेट है वो भी फास्ट हो जाती है। तो ये स्ट्रेटजी मैंने यहाँ पे इसीलिए इंक्लूड की है कि अगर आप एक बिगिनर हो तो जो प्रॉफिट आने की रेट है उस पर आप पूरी तरह से सेक्रीफाइस ना करो। मैंने आपको बता दिया कि जो एक्सपीरियंस ट्रेडर हैं वो स्ट्रैडल स्ट्रैंगल को ट्रेड कर सकते हैं जहां पे प्रॉफिट आने की रेट है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। अब आप एक बिगिनर हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको उस जो प्रॉफिट की जो रेट है उसको पूरी तरह से सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो आपकी भी प्रॉफिटेबल रेट है वो ठीक ठाक हो, वो डिसेंट हो, इसीलिए ये स्ट्रेटजी मैंने यहाँ पे इंक्लूड की है। यहाँ पे आपकी प्रॉफिट आने की रेट है वो अच्छी खासी होगी और स्ट्रैंगल से बेटर रिस्क प्रोफाइल यहाँ पे आपको मिलता है क्योंकि आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो वाइड होती है और आप जितना चाहो उतना इसको वाइड कर सकते हो। तो ये आपको किस तरह से ट्रेड करना है वो मैं आपको बताता हूँ।
तो ये एक कॉम्बिनेशन है डबल ratio spread का। तो आपको क्या करना है, 19,700 है, यहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो आपको क्या करना है, लेट से आप नीचे जाते हो 200 पॉइंट, मैं आपको समझाने के लिए हालांकि बता रहा हूँ, 200 पॉइंट मान लीजिए आप नीचे जाते हो और यहाँ का एक पुट ऑप्शन बाई कर लेते हो। 19,500 का एक पुट ऑप्शन आपने बाई कर लिया 124 रुपीज़ में। अब आपको क्या करना है, जो प्रीमियम आपने पे कर दिया ये आपको मार्केट से वापस लेना है, और ये वापस कैसे लोगे, दो ऑप्शंस को सेल करके। तो लेट से यहाँ पे मैं चला जाता हूँ, 19,250 है, इसका दो ऑप्शन मैं सेल कर देता हूँ 250 पॉइंट नीचे जाके, और मैंने इसके दो पुट ऑप्शन सेल कर दिए हैं। उसी तरह से मान लीजिए मैं ऊपर आता हूँ 19,700 से 200 पॉइंट ऊपर आके, और 19,900 है, यहाँ का एक ऑप्शन मैं बाई कर लेता हूँ, कॉल ऑप्शन। और इससे अगर मैं ऊपर जाऊँ तो यहाँ पे आप देखिए, अगर 250 पॉइंट यहाँ भी ऊपर जाता हूँ और यहाँ के दो ऑप्शन मैं सेल कर देता हूँ, तो ये एक डबल ratio spread हो गया। ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि इसका सेटअप किस तरह का होना चाहिए। तो ये एक डबल ratio spread हो गया। अब यहाँ पे आपकी प्रॉफिटेबल रेंज देखिए, नीचे की तरफ आपका जो ब्रेक इवन है ये ऑलमोस्ट 19,000 है और ऊपर की तरफ कितना है 20,400 है, और आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है वो 13,000 रुपये का है, और जो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो 74% है। इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप एक बिगिनर हो तो एक स्ट्रैंगल को ट्रेड करने की जगह और आप इसको ट्रेड कीजिए, यहाँ पे आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो भी बेटर होगी, जिससे आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो बढ़ती है और इस चीज़ की गुंजाइश कम होती है कि आपको एडजस्टमेंट करना पड़े। क्यों? क्योंकि आप जब ट्रेड को इनिशिएट कर रहे हो तभी आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो वाइड हो जाती है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बिगनर्स के लिए मैंने आपको जो दो स्ट्रेटजी बताई हैं उसमें एक आयरन फ्लाई मैंने आपको बता दी कि स्ट्रैडल में आप हेजेस बाई कर लीजिए, और दूसरी मैंने जो स्ट्रैंगल है उसके अल्टरनेट में आपको ये स्ट्रेटजी बताई है। लेकिन ये जो सेकंड स्ट्रेटजी मैंने आपको बताई है ये कंपैरेटिवली रिस्की है एक आयरन फ्लाई से, क्योंकि यहाँ पे आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो तो वाइड है, लेकिन आपका रिस्क है वो अभी भी खुला हुआ है, और मार्केट अगर आपके किसी भी तरफ ब्रेक इवन को तोड़ता है उसके बाद आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड हो जाता है। तो इस वजह से आयरन फ्लाई है उसके कंपैरिजन में ये स्ट्रेटजी है ये रिस्की है, क्योंकि आयरन फ्लाई में आपका रिस्क है वो डिफाइंड है। अगर आप कुछ नहीं भी कर पाते हो, मार्केट आपकी प्रॉफिटेबल रेंज को तोड़ के ऊपर या नीचे जाता है, तो भी आपको पता है कि मेरा रिस्क है ये डिफाइंड है, इससे ज़्यादा लॉस मुझे नहीं हो सकता। तो इस वजह से ये स्ट्रेटजी कंपैरेटिवली थोड़ी सी ज़्यादा रिस्की है, लेकिन स्टिल इस रिस्क को भी आप कम कर सकते हो। ऊपर और नीचे आप वीकली ऑप्शंस को बाई करके इस रिस्क को भी एक हद तक मिटिगेट कर सकते हो। चलिए, तो ये है वो स्ट्रेटजी जो आप ट्रेड कर सकते हो। अगर आप एक एडवांस ट्रेडर हो तो मैंने आपको बताया कि स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल है उनको आप ट्रेड कर सकते हो, अगर आपकी समझ भी अच्छी है, आपकी नॉलेज अच्छी है और आपके पास कैपिटल भी अच्छी है, तो स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल है वो परफेक्ट है। वहाँ पे जिस तरह का आपको जो प्रॉफिट की रेट होती है वैसी बाकी स्ट्रेटजीज में नहीं होती है, लेकिन वहाँ पे रिस्क भी खुला होता है। इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हो, आपकी समझ आपकी नॉलेज अच्छी है और आपके पास अच्छी कैपिटल है तो आप वहाँ पे जाइए। लेकिन अगर आप एक बिगिनर हो तो मैंने आपको दो स्ट्रेटजीज कौन सी बताई हैं, पहली जो स्ट्रैडल से निकली है वो कौन सी है कि स्ट्रैडल के आप हेजेस बाय कर लीजिए, आप आयरन फ्लाई को ट्रेड कीजिए। वहाँ पे अगर आप कुछ नहीं भी कर पाते हो, हालांकि अगर आपको एडजस्टमेंट आते हैं तो एडजस्ट करके और आप उस पोजीशन को प्रॉफिटेबली मैनेज कर सकते हो। लेकिन अगर मान लीजिए क्योंकि आप एक बिगिनर हो तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको एडजस्टमेंट की बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होगी, तो अगर आप कुछ नहीं भी कर पाते हो तो भी आपका रिस्क वो काफ़ी छोटा होता है और लिमिटेड होता है। वहीं पे दूसरी स्ट्रेटजी है, उसमें आप स्ट्रैंगल को ट्रेड ना करके और आप एक डबल ratio spread को ट्रेड कीजिए। यहाँ पे होगा क्या, कंपैरेटिवली आपका रिस्क है वो यहाँ पे ज़्यादा है एक आयरन फ्लाई से, लेकिन यहाँ पे आपको एक वाइड प्रॉफिटेबल रेंज मिलती है। तो स्ट्रैंगल को आप ट्रेड नहीं कर सकते, उसके अल्टरनेट में आप एक डबल ratio spread को ट्रेड कर सकते हो। यहाँ पे आपको एज ये मिल रही है कि आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो काफ़ी वाइड हो जाती है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो भी आपके ऊपर जाती है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, बार बार ये चीज़ मैं रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड है, इस चीज़ को आप हमेशा याद रखिए। चलिए, तो ये है वो स्ट्रेटजी जो आप ट्रेड कर सकते हो। जो बिगिनर्स हैं उनके लिए भी मैंने बता दिया और जो एडवांस ट्रेडर हैं उनके लिए भी मैंने आपको बता दिया। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. लेकिन हाँ, वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं आपको बता दूं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। अगर आपने अभी तक option sailor के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। So thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.